Hi guys, welcome back to another session. मैं आभा भनोट लेकर आई हूं आपके लिए Current Affairs का एपिसोड नंबर 784। आज की तारीख है 20 सितंबर 2020। हमारे दो चैनल्स हैं पिनेकल और फ्रंटियर आईएएस, और अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ये सेशन हर रोज सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है और वीडियो के एंड में आपसे क्विज के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। आपका पहला क्वेश्चन था, गर्ल इन व्हाइट कॉटन नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब था अवनी दोषी। और आपका दूसरा क्वेश्चन था, विश्व बैंक के मानव पूंजी सूचकांक में भारत का रैंक क्या है? तो इसका सही जवाब था 116। स्टार्ट करेंगे आज के सेशन के पहले क्वेश्चन के साथ। ऑल India हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 के अनुसार भारत का सबसे खुशहाल राज्य केंद्रीय शासित प्रदेश कौन सा है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, मिजोरम। देश भर में सभी राज्यों और केंद्रीय शासित प्रदेशों में पहली ऑल India हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 जारी की गई है। कुल मिलाकर पूर्वोत्तर भारतीय क्षेत्र के राज्यों ने सर्वेक्षण में अच्छा प्रदर्शन किया है और रिपोर्ट में मिजोरम शीर्ष पर रहा। पंजाब, अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों की सूची में दूसरे और तीसरे स्थान पर रहा। महाराष्ट्र, दिल्ली और हरियाणा ने हैप्पीनेस पर कोविड 19 का सबसे बुरा प्रभाव दिखाया है, जबकि पुडुचेरी और जम्मू और कश्मीर निष्पक्ष है। बात करें मिजोरम की तो इसमें आता है Murlen national park, Dampa tiger reserve और तावी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। मिजोरम की कैपिटल है ऐजवाल, गवर्नर है पी एस श्रीधरन पिल्लई और सीएम है जोरमथंगा। अगला प्रश्न है, आजादी फ्रीडम फैशिज्म फिक्शन पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब है option number B, Arundhati Roy. Arundhati Roy की नई पुस्तक जिसका शीर्षक आजादी फ्रीडम फैशिज्म फिक्शन है, पेंगुइन बुक्स लिमिटेड द्वारा प्रकाशित की गई है। नॉन फिक्शन बुक निबंधों का एक संग्रह है जो बढ़ती ऑथोरिटेरियनिज्म को अधिनायकवाद की दुनिया में स्वतंत्रता का अर्थ दर्शाता है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो माय लाइफ इन डिजाइन पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब है गौरी खान। अगला प्रश्न है, प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल ब्लू फ्लैग प्रमाणीकरण के लिए कितने भारतीय समुद्र तटों की सिफारिश की गई है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, आठ। अंतर्राष्ट्रीय तटीय स्वच्छ दिवस पर केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने एक आभासी कार्यक्रम में घोषणा की कि पहली बार भारत के आठ समुद्र तटों को प्रतिष्ठित international eco label blue flag certification देने की सिफारिश की गई है। ब्लू फ्लैग समुद्र तटों को दुनिया का सबसे साफ समुद्र तट माना जाता है। सिफारिशें एक स्वतंत्र राष्ट्रीय जूरी द्वारा की जाती है, जो प्रख्यात पर्यावरणविदों और वैज्ञानिकों से बनी होती है। भारत में जिन आठ बीच की सिफारिश की गई है, उनमें गुजरात के शिवराजपुर, ओडिशा का गोल्डन तट, केरल का कप्पड़, आंध्र प्रदेश का ऋषिकोंडा, कर्नाटक का पदुबिद्री और कसरकोद के साथ अंडमान एवं निकोबार और दमन दीव के एक एक तट शामिल हैं। अब तक देश के एक भी तट को यह दर्जा प्राप्त नहीं है। अगला प्रश्न है, विश्व जल निगरानी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, 18 सितंबर। वर्ष 2003 से 18 सितंबर को विश्व स्तर पर वर्ल्ड वाटर मॉनिटरिंग डे यानी विश्व जल निगरानी दिवस मनाया जाता है। यह दिन दुनिया भर में जल की निगरानी और जल संसाधनों की सुरक्षा में लोगों की जागरूकता और भागीदारी को बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। इस वर्ष के विश्व जल निगरानी दिवस 2020 की थीम सॉल्व वाटर है। इस दिन की शुरुआत साल 2003 में अमेरिका के स्वच्छ जल foundation, America clean water foundation द्वारा वैश्विक शैक्षिक आउटर रीच कार्यक्रम के रूप में की गई थी, जो नागरिकों को अपने स्थानीय जल निकायों की बुनियादी निगरानी करने के लिए एक साथ लाने का काम करता है। अगला प्रश्न है, किस भारतीय को संयुक्त राष्ट्र ने सतत विकास लक्ष्य 2020 के युवा प्रणेताओं की सूची में शामिल किया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Udit Singhal. Bharat के 18 वर्षीय उदित सिंघल को संयुक्त राष्ट्र ने सतत विकास लक्ष्य 2020 के युवा प्रणेताओं की सूची में शामिल किया है। विश्व के समक्ष पेश आ रही प्रमुख चुनौतियों से निपटने के प्रयासों में लगे युवाओं के कार्यों को प्रोत्साहन देने वाला यह अहम मंच है। वह ग्लास टू सैंड के संस्थापक हैं, जो एक शून्य अपशिष्ट पारिस्थितिकी तंत्र है, जो दिल्ली में कांच के कचरे के बढ़ते खतरे को संबोधित करता है। इस पहल के तहत कांच की बोतलों को कचरा घरों में फेंकने से रोका जाता है और इन्हें व्यावसायिक रूप से मूल्यवान रेत में तब्दील किया जाता है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो Euro Money Awards of Excellence 2020 द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब है आदित्य पुरी। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने विभिन्न सहकारी संस्थाओं के माध्यम से ऋण वितरण के लिए अर्थिका स्पंदना कार्यक्रम शुरू किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, कर्नाटक। मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने विभिन्न सहकारी संस्थानों के माध्यम से 39,300 करोड़ रुपए के ऋण को वितरित करने का आर्थिक स्पंदना कार्यक्रम शुरू किया है। इस योजना के तहत कृषि क्षेत्र में 15,300 करोड़ रुपए का वितरण किया जाएगा, जबकि गैर कृषि क्षेत्र के लिए 22,000 करोड़ रुपए की राशि दी जाएगी। केंद्र ने किसानों के संगठनों और प्राथमिक कृषि सहकारी समितियों को मजबूत बनाने के लिए राज्य को 4,525 करोड़ रुपए प्रदान किए थे। इस योजना के तहत प्राथमिक कृषि सहकारी समितियों को बहु सेवा केंद्रों के रूप में उन्नत किया जाएगा। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो मेकेदातु परियोजना जो हाल ही में खबरों में थी, उसका निर्माण किस नदी पर किया जाना है? तो इसका सही जवाब है कावेरी। बात करें कर्नाटका की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है कृष्ण राजा सागर कावेरी, तुंगभद्रा डैम तुंगभद्रा और Almatti dam Krishna. National parks में आता है Nagarhole national park, Anshi national park और बन्नेरघट्टा नेशनल पार्क। कर्नाटका की कैपिटल है बेंगलुरु, गवर्नर है वाजूभाई वाला, सीएम है B S Yediyurappa. UNESCO world heritage sites में आता है हम्पी मॉन्यूमेंट्स और पत्तडकल मॉन्यूमेंट्स। अगला प्रश्न है, महाराष्ट्र राज्य सरकार ने किस नेता के नाम पर एक नई सड़क दुर्घटना बीमा योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब है option number B, Bala Saheb Thackeray. Maharashtra राज्य सरकार ने दिवंगत शिवसेना प्रमुख बाला साहेब ठाकरे के नाम पर एक नई सड़क दुर्घटना बीमा योजना शुरू की है, जिससे पीड़ितों को समय पर उपचार उपलब्ध कराया जा सके, जिससे कि मृत्यु दर को कम किया जा सके। बाला साहेब ठाकरे दुर्घटना बीमा योजना के तहत दुर्घटना के शिकार व्यक्ति को घटना के पहले बहत्तर घंटों में नजदीकी अस्पतालों में इलाज मुहैया कराया जाएगा। गहन चिकित्सा इकाई आईसीयू और वार्ड में उपचार, फ्रैक्चर के साथ साथ अस्पताल में भोजन सहित लगभग चौहत्तर उपचार प्रक्रियाओं के लिए तीस हजार रुपए तक का उपचार निशुल्क प्रदान किया जाएगा। किसी भी राज्य या देश का दुर्घटना पीड़ित व्यक्ति इस योजना का लाभ उठा सकता है यदि वह महाराष्ट्र में सड़क दुर्घटना से पीड़ित हुआ है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो हाल ही में किस राज्य ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए माय फैमिली माय रिस्पॉन्सिबिलिटी पहल शुरू की है? तो इसका सही जवाब है महाराष्ट्र। अगला प्रश्न है, प्राइवेट जेट के लिए भारत के पहले सामान्य विमानन टर्मिनल का उद्घाटन किस हवाई अड्डे पर किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number A, Indira Gandhi अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा।
राष्ट्रीय राजधानी का इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट में अब प्राइवेट जेट्स के लिए अलग टर्मिनल है। भारत का पहला प्राइवेट जेट टर्मिनल IGIA के टर्मिनल थ्री के पास है। यह टर्मिनल GMR ग्रुप द्वारा लॉन्च किया गया है। General aviation terminal IGI airport पर चार्टर्ड फ्लाइट से जा रहे यात्रियों की मदद के लिए बनाया गया है। यह नया टर्मिनल 8 लाख स्क्वायर फीट में बना है। यह टर्मिनल हर घंटे 50 यात्रियों को हैंडल कर सकता है और प्रतिदिन 150 प्राइवेट जेट को संभालने की क्षमता रखता है, जिसमें कोड सी श्रेणी एयरक्राफ्ट भी शामिल है। अगला प्रश्न है, हाल ही में आयोजित किए गए ग्लोबल आयुर्वेद शिखर सम्मेलन 2020 का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका सही जवाब है option number A, M Venkaiah Naidu. Global Ayurveda summit का चौथा संस्करण भारतीय उद्योग परिसंघ CII द्वारा आयुर्वेद फॉर इम्यूनिटी थीम के साथ आयोजित किया गया। शिखर सम्मेलन का उद्घाटन उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने किया। शिखर सम्मेलन का उद्देश्य दुनिया में आयुर्वेद और हर्बल चिकित्सा को स्वास्थ्य के रूप में एक समाधान के रूप में प्रदर्शित करना है। ग्लोबल आयुर्वेद समिट 2020 में आठ दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, 30 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी और focus business to business meeting होंगी। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने भारत का पहला प्राथमिक कृषि सहकारी समिति वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब है option number D, Telangana. Telangana IT और उद्योग मंत्री के टी रामाराव के टी आर ने प्राथमिक कृषि सहकारी समिति PACS Pothgal web portal www.pacspothgal.com का शुभारंभ किया। वेबसाइट तेलुगु और अंग्रेजी में उपलब्ध है। पैक्स पोथगल भारत का पहला पैक्स है जो एक वेब पोर्टल के साथ आता है, जिसमें ऋण प्रक्रियाओं और समाज द्वारा दी जाने वाली ऋण सेवाओं का विवरण है। वेबसाइट पर पेट्रोल गोदाम, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग, एटीएम, कार्यालय भवनों की परियोजनाओं से संबंधित जानकारी का उल्लेख किया गया है। बात करें तेलंगाना की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Nagarjuna Sagar dam Krishna, Srisailam dam Krishna, Nizam Sagar dam Manjira, Shri Ramasagar Godavari. Wild life sanctuaries में आता है Pocharam wild life sanctuary, Kinnerasani wild life sanctuary और Manjira sanctuary, Pakhal wild life sanctuary और Eturunagaram wild life sanctuary. Telangana की कैपिटल है हैदराबाद, गवर्नर है तमिलिसाई सौंदरराजन और सीएम है के चंद्रशेखर राव। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो भारत का हैप्पीएस्ट स्टेट किसको चुना गया है? मिजोरम को। आजादी, फ्रीडम, फैशिज्म, फिक्शन बुक किसने लिखी है? अरुंधति रॉय ने।
International eco label the blue flag certification के लिए भारत के आठ बीच को नामांकित किया गया है। वर्ल्ड वाटर मॉनिटरिंग डे 18 सितंबर को मनाया जाता है। UN 2020 class of young leaders for SDG के लिए उदित सिंगल को चुना गया है। अर्थिका स्पंदना प्रोग्राम कर्नाटका में शुरू किया गया है। Maharashtra road accident insurance scheme Bala Saheb Thackeray के नाम पर रखी गई है। प्राइवेट जेट्स के लिए India का पहला general aviation terminal Indira Gandhi international airport पे बनाया गया है। ग्लोबल आयुर्वेद समिति का इनॉग्रेशन एम वेंकैया नायडू ने किया। भारत का पहला primary agricultural cooperative society web portal Telangana में शुरू किया गया है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, किस भारतीय को संयुक्त राष्ट्र ने सतत विकास लक्ष्य 2020 के युवा प्रणेताओं की सूची में शामिल किया है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, आजादी, फ्रीडम, फैशिज्म फिक्शन पुस्तक किसने लिखी है? और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों websites S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you so much.